मंदाविसर्पिणी एक सफेद पिस्सू थी। वह एक निश्चित देश में एक राजा के बिस्तर को ढकने वाली अति सुंदर सफेद रेशम की चादर की परतों में रहती थी। वह बिना किसी को पता चले राजा का खून पीती रही और अपने दिन खुशी-खुशी बिताती रही। एक दिन एक कीड़ा राजा के खूबसूरती से सजाए गए शयनकक्ष में घुसने में कामयाब हो गया। जब पिस्सू ने उसे देखा तो उसने चेतावनी दी, हे बग, तुम राजा के शयनकक्ष में क्या कर रहे हो? पकड़े जाने से पहले तुरंत चले जाओ। कीड़े ने उत्तर दिया, महोदया, भले ही मैं निकम्मा कीड़ा हूँ, अतिथि के साथ व्यवहार करने का यह कोई तरीका नहीं है। व्यक्ति को अतिथि का स्वागत नम्र शब्दों, मधुर व्यवहार से करना चाहिए और जलपान कराना चाहिए। बग ने आगे कहा, मैंने हर तरह के खून से अपना पेट भरा है, लेकिन मुझे कभी राजा के खून का आनंद नहीं मिला। यह बहुत मीठा होना चाहिए, क्योंकि राजा सबसे अच्छा खाना खाता है। मुझे इसका स्वाद चखना अच्छा लगेगा, यदि आप अनुमति दे तो राजा का खून। पिस्सू अचंभित हो गया, ओ बग, तुम्हारे काटने से नुकीली सुई जैसा बुरा घाव हो गया है। इसके अलावा मैं राजा का खून तभी खाता हूँ जब वह गहरी नींद में होता है। मैं तुम्हें राजा का खून खाने की इजाज़त तभी दे सकता हूँ जब आप उसके सोने तक इंतजार करने का वादा करें। बग ने सहमति व्यक्त की, मैं राजा के सोने तक इंतजार करने का वादा करता हूँ और जब आप अपना पेट भर लेंगे उसके बाद ही मैं उसके खून से अपना पेट भरूंगा। जैसे ही उन्होंने ऐसी शर्तों पर निर्णय लिया, राजा अपने शयनकक्ष में आए और सोने के लिए लेट गए। बग खुद को नियंत्रित नहीं कर सका और उसने बिना इंतजार किए राजा को एक छोटा सा काट लेने का फैसला किया। चूँकि राजा को अभी भी नींद नहीं आई थी, वह कीड़े के तेज काटने पर उछल पड़ा। राजा अपने सेवकों पर चिल्लाया, अरे, मेरे बिस्तर में कुछ है जिसने मुझे काट लिया है। उसे ढूंढो, क्योंकि मुझे पहले ही काट लिया गया है। यह सुनकर नौकर उसे खोजना शुरू कर पाते, इससे पहले कीड़ा तुरंत बिस्तर के एक कोने में छिप गया। हालांकि नौकरों ने पूरे बिस्तर की एक एक चादर की जांच की और सिलवटों के बीच पिस्सू पाया। उन्होंने उसे तुरंत मार डाला और राजा बिना किसी चिंता के सो गया। बुद्धिमान तो सचमुच कहते हैं, दोस्तों और परायों के झूठे वादों का कोई मोल नहीं होता। अंततः आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ती है।